Hello friends, welcome to our YouTube channel. First of all wish you a very happy Rakshabandhan to all of you. इस वीडियो में हम देखेंगे class 11th का जो टॉपिक है बायोलॉजी में plant kingdom, ये चैप्टर भी है 11th में ही, तो इसको कि, किस तरह से और कितने भागों में डिवाइड किया गया है। तो plant kingdom को दो भागों में बांटा गया है, फर्स्ट thallophyta और सेकंड embryophyta. thallophyta के अंतर्गत जो पौधे आते हैं उनमें जड़, तना, पत्ती, इन सब अलग अलग भागों में पौधा विभाजित रहता है, लेकिन embryophyta में ऐसा नहीं होता। thallophyta में भ्रूण नहीं बनता और embryophyta में भ्रूण का निर्माण होता है। अब thallophyta और embryophyta के भी अलग अलग पार्ट्स हैं, उनको देखते हैं। फर्स्ट जो thallophyta है उसे भी दो भागों में डिवाइड किया गया है, फर्स्ट algae और सेकंड fungi. algae को हिंदी में sewal कहते हैं और fungi को कवक कहते हैं। जो बासी रोटी और कभी-कभी अचार के ऊपर फुई देखने को मिलती है ना, जिसे आमतौर पर सब फुई कहते हैं, वैसे बायोलॉजिकल वर्ड फफूंदी बोला जाता है, तो वो fungi होती है। algae जो हमें बरसात में काई देखने को मिलती है वो sewal ही होती है। चलिए देखते हैं algae के और fungi के भी अलग अलग पार्ट्स हैं। algae के पार्ट्स ये सब हैं, cyanophyceae, euglenophyceae, chlorophyceae, chrysophyceae, pyrophyceae, phaeophyceae, rhodophyceae. जो लाल सागर का आपने नाम सुना होगा, लाल सागर के अंदर जो sewal मिलते हैं उन उन्हीं का नाम है रोडोफाइसी, उसी के नाम पे इनका नाम रखा गया है रोडोफाइसी और साइजोमाइकोफाइसी और जैंथोफाइसी। इसी तरीके से fungi कवक को भी अलग अलग भागों में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है मिक्सोमाइकोफाइटा और सेकंड है यूमाइकोफाइटा। इसमें यूमाइकोफाइटा के भी अलग अलग पार्ट्स हैं। First phycomycetes, second ascomycetes, third basidiomycetes और फोर्थ ड्यूटेरोमाइसिटीज। तो इसके ये अलग अलग पार्ट है। अब इसमें thallophyta तो कंप्लीट हो गया, इसे दो भागों में डिवाइड किया गया था और algae के पार्ट्स भी हमने देख लिए, fungi के भाग भी हमने देख लिए। fungi के अंदर जो यूमाइकोफाइटा है उसके भी चार पार्ट अलग अलग हैं, वो भी हमने देख लिए। अब ये embryophyta, इसे भी अलग अलग भागों में डिवाइड किया गया है। embryophyta को भी चार भागों में डिवाइड किया गया है, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, आवृतबीजी, आवृतबीजी को इंग्लिश में बोलते हैं एंजियोस्पर्म, अनावृतबीजी जिम्नोस्पर्म। यहाँ पे टेरिडोफाइटा की स्पेलिंग देख लेंगे, पी यहाँ पे साइलेंट रहता है, टेरिडोफाइटा ऐसे बनता है। मेनली एग्जाम में लक्षण को पूछा जाता है, जैसे आपसे algae और fungi में अंतर पूछ लेंगे, sewal और कवक में। इसी तरह से इनके लक्षण तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट याद करने लग जाते हैं, लेकिन पहले हमें ये चार्ट पूरा समझ लेना चाहिए कि plant kingdom को किस तरह से अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ये algae के जो पार्ट्स हैं इनमें किस तरह के sewal पाए जाते हैं वो भी देख लेते हैं। साइनोफाइसी में नीले हरे sewal पाए जाते हैं, यूग्लिनोफाइसी एक कोशिकीय हरे रंग के होते हैं, क्लोरोफाइसी हरे sewal होते हैं, नाम से ही पता लग रहा है क्लोरो वर्ड तो क्लोरोफिल जिसमें पाया जाएगा वो हरे ही रंग का होगा। क्राइसोफाइसी पीले हरे sewal होते हैं, पायरोफाइसी सुनहरे भूरे कलर के sewal होते हैं, फियोफाइसी भूरे sewal होते हैं, और रोडोफाइसी लाल शैवाल, इसी वजह से लाल सागर में पाए जाने की वजह से ही इनका नाम रोडोफाइसी रखा गया है। साइजोमाइकोफाइसी ये जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया। जैंथोफाइसी ये सुनहरे पीले शैवाल होते हैं। तो plant kingdom को जो पादप जगत है उसे किस तरह से वर्गीकृत किया गया है वो हमने इस वीडियो में देख लिया है। thallophyta, embryophyta. thallophyta के जो पार्ट्स हैं वो algae और fungi हैं। algae के पार्ट्स ये हैं, fungi के पार्ट दो हैं, मिक्सोमाइकोफाइटा और यूमाइकोफाइटा। इसमें यूमाइकोफाइटा के भी अलग अलग पार्ट्स हैं। ये सब embryophyta को चार भागों में बांटा गया है, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, आवृतबीजी यानी एंजियोस्पर्म और अनावृतबीजी जिम्नोस्पर्म। आई होप आपको ये सब समझ आ गया होगा। Most of the student direct इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो ही एग्जाम में पूछे जाते हैं और वही याद करने लग जाते हैं, लेकिन पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि किस तरह से इसे डिवाइड किया गया है। तो जो शैवाल होते हैं उसमें स्पाइरोगाइरा, क्लेमाइडोमोनास, यूलोथ्रिक्स ये सब आते हैं। और इसी तरह जो कवक होते हैं सीलियम, कुकुरमुत्ता, नुकर, ये सब कवक के एग्जाम्पल। इसी तरह से ब्रायोफाइटा के रिक्सिया, लेजियोनिया, पेलिया, ये रिक्स ब्रायोफाइटा के एग्जाम्पल हो गए। इसी तरह टेरिडोफाइटा में fern, silezinela, एंजियोस्पर्म में हो जाएंगे सरसों, मटर, मूली, आम। ये जो एंजियोस्पर्म होते हैं इनमें बीज के ऊपर आवरण पाया जाता है, यानी बीज फल के अंदर होता है। ऑन द अदर हैंड जो जिम्नोस्पर्म है उनके बीजों के ऊपर आवरण नहीं पाया जाता। ये पहाड़ी स्थानों पे मिलते हैं जिम्नोस्पर्म, ज़्यादातर वहीं पे देखने को मिलते हैं। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे साइकस पाइनस जिसे चीड़ बोलते हैं, चीड़ का पेड़, और इसी तरह इफेड्रा, ये इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। इसमें एग्जाम में अंतर बताने के लिए अब भी आ जाता है, जैसे algae और fungi के बीच अंतर बताइए, या फिर ब्रायोफाइटा टेरिडोफाइटा में अंतर, या एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म में अंतर। तो हम शैवाल और कवक के बीच क्या क्या अंतर लिख सकते हैं। शैवाल में पर्णहरित मौजूद होता है, इसलिए ये अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। ऑन द अदर हैंड जो fungi कवक होते हैं उनमें पर्णहरित मौजूद नहीं होता, इसलिए ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते, परपोषी होते हैं। ये स्वयंपोषी और ये परपोषी होते हैं। शैवालों की कोशिका भित्ति जो सेल वॉल है वो सेलुलोज की बनी होती है, और कवक की कोशिका भित्ति कवक सेलुलोज यानी हेमिसेल्यूलोज या काइटिन की बनी होती है। जो शैवाल होते हैं वो प्रकाश की ओर तेज़ी से गति करते हैं और जो कवक होते हैं वो अंधेरे में तेज विकसित तेज़ी से विकसित होते हैं। शैवाल में जो भोजन होता है वो मंड के रूप में संचित रहता है, स्टार्च के रूप में, और इनमें भोजन ग्लाइकोजन के रूप में संचित होता है, तेल के कणों के रूप में। शैवाल चरित्र चरित्र में जलीय होते हैं और कवक जलीय नहीं होते। शैवाल के एग्जाम्पल हो जाएंगे स्पाइरोगाइरा और यूलोथ्रिक्स, इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे कुकुरमुत्ता और पेनिसिलियम। इसी तरह एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म में भी अंतर पूछ लेते हैं। तो एंजियोस्पर्म में हम क्या लिख सकते हैं, इनमें पुष्प पाए जाते हैं। एंजियोस्पर्म के जो पौधे होते हैं उन पे पुष्प पाए जाते हैं और अनावृतबीजी जिम्नोस्पर्म में पुष्पहीन होते हैं, यानी पुष्प नहीं पाए जाते। इनमें जो बीज होता है वो फल के अंदर बंद रहते हैं और इनमें बीज पर आवरण नहीं होता, ये नग्न बीज ही कहलाते हैं। इसमें जो निषेचन है वो दो बार होता है, दोहरा निषेचन होता है, और इसमें निषेचन एक ही बार होता है।
भ्रूणपोष।
इसमें जो।
है वो निषेचन के बाद बनता है और इसमें निषेचन से पहले बनता है। ये एंजियोस्पर्म प्राय द्विलिंगी, एकलिंगी या उभयलिंगी होते हैं और जो जिम्नोस्पर्म है ये ज़्यादातर एकलिंगी होते हैं। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे ब्रेसिका यानी सरसों, पाइसम यानी मटर, ये इनके साइंटिफिक नेम है। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे साइकस, पाइनस और इफेड्रा।